नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Education India में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे स्कूल खोलने की डेट के बारे में, जहां अभी आपको बताएंगे कि राजस्थान में स्कूल कब से खुलेंगे। तो ये जानने के लिए इस वीडियो को देखते रहिए, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और आपके अपने चैनल Education India को सब्सक्राइब करें। साथ ही पास में दिख रहे घंटी के निशान पर क्लिक करें, जिससे आपको आगे भी स्कूलों से जुड़ी हर अपडेट सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए अभी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो राजस्थान में 2 अगस्त से स्कूल खोलने के फैसले पर राज्य सरकार थोड़ा बदलाव कर सकती है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने शनिवार को इसके संकेत दिए हैं। उन्होंने कहा है कि 2 अगस्त से स्कूल खोलने की घोषणा कर दी गई थी, लेकिन उसी दिन रात में विशेषज्ञों की रिपोर्ट आने के बाद इस फैसले पर पुनर्विचार और मंथन का निर्णय लिया गया है। उन्होंने ये बात तब कही जब वह राजस्थान बोर्ड ऑफिस में 12वीं कक्षा का परिणाम जारी करने को लेकर आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित कर रहे थे। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा कि 2 अगस्त से स्कूल खोलने का अंतिम फैसला मुख्यमंत्री लेंगे। हाल में हुई कैबिनेट बैठक में शिक्षा विभाग के 2 अगस्त से 9वीं से 12वीं तक के स्कूल खोलने के फैसले पर सहमति बन गई थी, लेकिन जब विशेषज्ञों की राय आई कि छोटे बच्चों के लिए स्कूल खोले जा सकते हैं क्योंकि उनमें कोरोना फैलने की आशंका नहीं होती, छोटी कक्षाएं पहले शुरू की जाए या बड़ी कक्षाएं शुरू की जाए या फिर पूरी कक्षाओं के लिए स्कूल खोल दिए जाए, इस विषय पर मंथन के लिए डॉक्टर रघु शर्मा की अध्यक्षता में एक सब कमेटी बनाई गई है। कमेटी से राज्य सरकार चर्चा करेगी। रिपोर्ट पर मंथन के बाद मुख्यमंत्री 2-3 दिनों में इस पर फैसला लेंगे कि राजस्थान में स्कूल दोबारा कब खोले जाएंगे। फिलहाल 2 अगस्त 2021 स्कूल खोलने की तारीख तय, लेकिन इसमें बदलाव होगा, इसको लेकर भी गोविंद सिंह डोटासरा ने संकेत दिए हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार ये राजस्थान से स्कूल खोलने को लेकर बड़ी खबर निकल के सामने आई थी।
तो दोस्तों, यदि आपको ये खबर अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को अपने सभी भाइयों बहनों मित्रों के पास शेयर कर दे। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।